नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त मोहित रांटा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को डिस्कस कर रहे हैं। इन बिटवीन एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए आज की वीडियो जो है वो मैं आपके लिए लेकर आया हूं। महत्वपूर्ण नारों से रिलेटेड जो क्वेश्चंस है उनको हम आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। जितने भी इंपॉर्टेंट Slogans है जो किसी के महान शख्सियतों के द्वारा दिए गए हैं उनको हम आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। हमारी वीडियो में बने रहें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत माता की जय, ये जो नारा है ये किसने दिया? ऑप्शन आपके सामने है, Mahatma Gandhi, option B Jawaharlal Nehru, option C Subhash Chandra Bose या लाल बहादुर शास्त्री। इन चारों में से किसने भारत माता की जय का नारा दिया? तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो आपके सामने है ए, इसका राइट आंसर है महात्मा गांधी। ये नारा महात्मा गांधी का दिया है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, विजय विश्व तिरंगा प्यारा, ये नारा किसने दिया था? ऑप्शंस आपके सामने है, राम प्रसाद बिस्मिल, महात्मा गांधी, श्यामलाल गुप्त या दयानंद सरस्वती। विश्व विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, ये नारा दिया था श्यामलाल गुप्त पार्षद ने। तो सी जो है ये इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, भारत छोड़ो नारा ये किसने दिया था? ऑप्शन आपके सामने है, लाला लाजपत राय, महात्मा गांधी, मंगल पांडे या फिर भगत सिंह। तो इस सवाल का जो सही जवाब है, जैसे कि आप सभी जानते हैं, भारत छोड़ो जो आंदोलन है वो 1942 में शुरू हुआ था, जिसे कि महात्मा गांधी द्वारा शुरू किया गया था। तो भारत छोड़ो का नारा महात्मा गांधी ने दिया था 1942 में, ये इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, आराम हराम है का नारा किसने दिया? ये ऑप्शन जो है इसके ये आपके सामने है, एपीजे अब्दुल कलाम, बाल गंगाधर तिलक, जवाहरलाल नेहरू या फिर लाला लाजपत राय। आराम हराम है ये नारा दिया था जवाहरलाल नेहरू ने। सी इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, पूर्ण स्वराज। पूर्ण स्वराज का नारा जो है ये किसने दिया था? ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट जो स्लोगन है, ये किसने दिया था? ऑप्शन आपके सामने है, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, भगत सिंह या फिर पिंगली वेंकैया। तो ये जो नारा है ये दिया गया था जवाहरलाल नेहरू द्वारा। ये नारा जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। तो इस सवाल का सही जवाब बी है। ये नारा दिया गया था 26 जनवरी 1930 को ये नारा दिया गया था पूर्ण स्वराज का। अगला सवाल आपके सामने है, वेदों की ओर लौटो, ये नारा किसने दिया था? ऑप्शन आपके सामने है, महात्मा गांधी, श्यामलाल गुप्त पार्षद या भारतेंदु हरिश्चंद्र या दयानंद सरस्वती। वेदों की ओर लौट चलो का जो नारा है ये दयानंद सरस्वती ने दिया था। डी इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, करो या मरो, डू और डाई, ये नारा किसने दिया था? ऑप्शंस आपके सामने है, मंगल पांडे, भगत सिंह, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो आपके सामने है महात्मा गांधी। डू और डाई का नारा जो है ये भी भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ही दिया गया था। सी इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्लोगन है, ये किसने दिया था? ऑप्शन आपके सामने है पंडित जवाहरलाल नेहरू, भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस या फिर मंगल पांडे। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो सर्वविदित है, सुभाष चंद्र बोस ने ये नारा दिया था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। अगला सवाल आपके सामने है, इनकलाब जिंदाबाद, ये नारा किसने दिया था? ऑप्शंस आपके सामने है पुरुषोत्तम दत्ता, विनोबा भावे, मोहम्मद इकबाल या पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो यहाँ पर इस सवाल का जो सही जवाब है वो आपके सामने है मोहम्मद इकबाल। जो इस ये नारा है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। इनकलाब जिंदाबाद का जो नारा है ये दिया था मोहम्मद इकबाल ने। अगर आपके पास ऑप्शन कुछ इस तरह से होते हैं तो ये मोहम्मद इकबाल ने दिया था। अगर ऑप्शन में आपके पास मोहम्मद इकबाल नहीं है, उसकी जगह अगर भगत सिंह है तो ये नारा भगत सिंह ने भी दिया था। ये नारा दोनों ने दिया था। लेकिन अगर ऑप्शन में आपके पास चारों में भगत सिंह भी है और मोहम्मद इकबाल भी है तो आपको यहाँ पर सही आंसर जो है वो आपका मोहम्मद इकबाल हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, अगर मोहम्मद इकबाल है तो ये नारा मोहम्मद इकबाल ने दिया है और अगर ऑप्शन में भगत सिंह है तो ये नारा भगत सिंह ने दिया है। दोनों के लिए ये नारा बैठता है, इनकलाब जिंदाबाद। अगला सवाल लेते हैं, जय हिंद। जय हिंद का नारा किसने दिया था? ऑप्शन है सुभाष चंद्र बोस, मंगल पांडे, भगत सिंह या एपीजे अब्दुल कलाम। तो ये जय हिंद जो है ये नारा किसने दिया था? ये नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। ए इसका सही जवाब है, ये भी ध्यान रखिएगा, जय हिंद का नारा सुभाष चंद्र ने दिया था। ठीक है, अगला जो सही जवाब है, सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा। ये आप हम हमेशा गुनगुनाते हैं, सुनते हैं कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, ये नारा किसने दिया था? ऑप्शंस आपके सामने है मोहम्मद इकबाल, विनोबा भावे या पुरुषोत्तम दत्ता या आबिद हसन सफरानी। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो है मोहम्मद इकबाल। ये नारा सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, ये नारा भी मोहम्मद इकबाल ने दिया था।
अगला सवाल आपके सामने है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। ये नारा किसने दिया था? ऑप्शंस आपके सामने है, लाला लाजपत राय, लाल बहादुर शास्त्री, आबिद हसन सफरानी या राम प्रसाद बिस्मिल। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो आपके सामने डी है, राम प्रसाद बिस्मिल का दिया हुआ ये नारा था, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। अगला सवाल लेते हैं, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये नारा किसने दिया था? ये भी एक महत्वपूर्ण नारा था आज़ादी के आंदोलन में। राम प्रसाद बिस्मिल, जयप्रकाश नारायण, बाल गंगाधर तिलक या मोहम्मद इकबाल। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो आपके सामने है, बाल गंगाधर तिलक। इनके द्वारा ये नारा दिया गया था, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। अगला सवाल है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? ऑप्शंस आपके सामने है, सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, एपीजे अब्दुल कलाम या लाल बहादुर शास्त्री। तो इस सवाल का जो सही जवाब है ये भी सर्वविदित है, लाल बहादुर शास्त्री जो है ये हमारे देश के दूसरे प्रधानमंत्री थे, इन्होंने ये नारा दिया था, जय जवान जय किसान। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, साइमन कमीशन वापस जाओ, ये नारा किसने दिया था? ऑप्शंस आपके सामने है, आबिद हसन सफरानी, मोहम्मद इकबाल, श्यामलाल गुप्त पार्षद या लाला लाजपत राय। साइमन कमीशन वापस जाओ का नारा दिया था लाला लाजपत राय ने, डी इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, उठ जाओ और तब तक मत रुको जब तक तुम्हें लक्ष्य की प्राप्ति ना हो, ये नारा किसने दिया था? ऑप्शंस आपके सामने है, दयानंद सरस्वती, जयप्रकाश नारायण, स्वामी विवेकानंद या बाल गंगाधर तिलक। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो आपके सामने है, स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद जी ने ये बहुत इंपॉर्टेंट नारा दिया था, उठ जाओ और तब तक मत रुको जब तक तुम्हें लक्ष्य की प्राप्ति ना हो। और इसके साथ साथ यहाँ पर मुझे स्वामी विवेकानंद जी से एक और सवाल याद आया जो कि अक्सर पूछा जाता है एग्जाम्स में, वो है जो स्वामी विवेकानंद है इनका बचपन का नाम क्या था, ये सवाल भी पूछा जाता है। तो इनका जो बचपन का नाम था या इनका जो दूसरा नाम था वो था नरेंद्र दत्त, याद रखिएगा नरेंद्र दत्त। अगला सवाल लेते हैं, जय जवान जय किसान जय विज्ञान, ये नारा किसने दिया था? जय जवान जय किसान जय विज्ञान। ऑप्शंस आपके सामने है, पुरुषोत्तम दत्ता, दयानंद सरस्वती, अटल बिहारी वाजपेयी या पिंगली वेंकैया। तो इस सवाल का जो सही जवाब है तो इसका सही जवाब है अटल बिहारी वाजपेयी। उन्होंने ये नारा दिया था, जय जवान जय किसान जय विज्ञान। अगला सवाल आपके सामने है, वंदे मातरम का नारा किसने दिया? ऑप्शंस है स्वामी विवेकानंद, सरदार वल्लभ भाई पटेल, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय या फिर रविंद्रनाथ टैगोर। तो वंदे मातरम का नारा दिया था बंकिम चंद्र चटर्जी ने, सी इसका सही जवाब है। अगला जो आपके सामने क्वेश्चन है वो है जनगण मन का नारा किसने दिया? ऑप्शंस है बंकिम चंद्र चटर्जी, रविंद्रनाथ टैगोर, दयानंद सरस्वती, बाल गंगाधर तिलक। जैसा कि आप सभी जानते हैं जनगण मन जो है ये हमारा राष्ट्रीय गान भी है, तो इसका जो सही जवाब है वो है रविंद्रनाथ टैगोर, बी इसका सही जवाब है। अगला सवाल आपके सामने, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान ये नारा किसने दिया? ऑप्शंस है पिंगली वेंकैया, जयप्रकाश नारायण, राम प्रसाद बिस्मिल या भारतेंदु हरिचंद्र। तो इस सवाल का जो सही जवाब है तो ये है भारतेंदु हरिश्चंद्र। इन्होंने ये नारा दिया था हिंदी हिंदू हिंदुस्तान। अगला सवाल आपके सामने है, दिल्ली चलो ये नारा किसने दिया? ऑप्शंस है लाल लाल लाजपत राय, सुभाष चंद्र बोस, दयानंद सरस्वती या फिर जवाहरलाल नेहरू। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो आपके सामने है सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस ने ये नारा दिया था दिल्ली चलो का। सो गाइज ये हमारी आज की वीडियो थी। I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। इसमें हमने डिस्कस किया जो इम्पोर्टेंट Slogans है, जो नारे हैं जो स्वतंत्रता सेनानियों द्वारा दिए गए थे, उनके बारे में डिस्कस किया। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में दिए हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलती रहे। अगर हमारे से कोई गलती होती है तो उसके लिए हमें क्षमा करें, कमेंट बॉक्स में हमें सूचित करें। अगर आप चाहते हैं हम किसी भी, अ, किसी भी आपके टॉपिक पर वीडियो बनाएं तो उसके लिए भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं। इसी तरह से हमारे साथ जुड़े रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।